Hello and welcome back to my channel Pregnancy Care with Dishu कैसे हैं आप सब लोग, hopefully सबी लोग बहुत अच्छे से होंगे आज मैं आप लोगों के साथ में with picture, with proof share करने वाली हूँ कि अगर आपके घर में इस तरीके के निशान दिखाई देते हैं या कहीं से आपको दिख जाते हैं तो इनका क्या संकेत है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं दो तीन तरीके के निशान आप लोगों के साथ में share करूँगी दिखाऊंगी तो पहला आप लोगों ने देखा, second आप देख लेजिए इस तरीके का हो सकता है जो कि एक लंबा, एक उंगली के बराबर भी लंबा हो सकता है और एक हाथ के बराबर भी लंबा हो सकता है कितना भी लंबा हो सकता है, इसके कोई सीमा नहीं होती है ना है इसका perfect कोई shape होता है तो अगर इस तरीके का भी निशान दिखाई देता है जिसमें की 2-3 जगह या 4 जगह 5 जगह 6 जगह छेद मिल सकते हैं आपको तो या इस तरीके का गोलाकार का निशान दिखाई देता है लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ में एक वीडियो के थूँ शेयर किया था और वो वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं रेका है तो ज़रूर से मैं चैनल पर जाकर आप प्रिसेंटली टू-्थ्री वीडियो अप्लोड पहले मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की है तो चलिए आज हम इस निशान के बारे में बताती हूँ मैं तो ये जो निशान है वो गोलाकार तरीके से दिखाई दे रहा है हो सकता है इसमें छेद भी हूँ तो यहाँ पे आपको एक हलका सा छेद भी दिख रहा होगा और हो सकता है कि दूसरी तरफ इसमें छेद दिखाई दे रहे हूँ तो अगर इस तरीके का निशान आपको दिखाई देता है तो इसका मतलब होता है कि आपके गर्प में लड़की पल रही हो यह बिल्कुल भी सटीक चीज़े नहीं होती है बिल्कुल भी 100% शौर नहीं होती है यह चीज़े आपको बाद में पता चलेंगे कि जब कनफर्म आपका रहसर्ट आजाता है तो इस तरीके का अगर आपको निशान दिखाई देता है तो इट मेंस कि आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया है नेक्स्ट जब मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको के साथ में शेयर करूँगी कि बेबी बॉय होने पर किस तरीके का निशान दिखाई देता है सो चलिए मिलती हूँ नेक्स वीडियो में तब्तो के लिए टेक केर अपना